मेलकाम इस्ट्विडेंट्स लाइफ वीडियो में अपने देखा था ओडिट की क्या डेफिइने हां सिटाट कहां से हुआ था इंडिया में क्या प्रोसेस हैं और नेशनल लेवल पर प्रकार से शाही हो आज की वीडियो में देखेंगे अंकेक्षन का चेत्र क्या है यानि स्कोप क्या है ICI जिसकी 1941 में 49 में स्थापना हुई थी Standard Accounting जो 200A में अंकेक्षन का चेत्र दिया हुआ है वित्ती विवनों में अंकेक्षन का चेत्र का वर्णन किया गया है इसकेनु स्यर्वित्य विवनों में अंकेक्षन का चेत्र उसके क्रिया कलाब के दाएरे समंधी विधानों को अनिवारे था इम इिस्ट्यूट की गूर्षना को धेhr hatersान में रखकर अंकेक्षन द्वारा निवढ़ायत किया जाता है यानि 201 के तरफ अंकेसरं का चेत्र निध्यक्ष चाहिएab जो दोटोनी फिस्थिक किसी को होते ह सिमिट नहीं करेगा या तो विधान tell निध्यक्त कि जाते हैं या फिर इंप्र Recgle कि गोषणा जाती है अंकेक्षन लेका फुस्तकों की घहन जाच है क्या है ओडिट जो होती है जो लेका फुस्तके होती है किसी भी कंपनी की किसी भी डिपार्टमेंट की उसके घहन जाच होती है अंकेक्षन इस परकार से किया जाना चाहिए कि अंकेषिसे देशिटीव विती बैउनों के लिए मत्तबों सभी पहलों का ध्यान रखे इसके के लिए अंकेक्षन कोे अपने कोई विचार निर्दायत करने से पहले निने लेना चाहिए कि सम्मंद सूचना वेधानिक मानने ता मरियादाओं के बाद भी जहां पर लागू हो विते वेवनों में भली भाती प्रकट की गई है इस सम्मंद में लंदन एंड जार्नल बैंक के मामले में कहाएं कि भी सही है तो जो कुछ फोइंट से देर रखे हैं कारे सेत्र तो क्या हैं लेकशन का ने वांत्यक नेत्र परना ले है इसकी जाजी यह जाने के लिए हैं कि क्या यह यह सहस्ता के लिए उप्यूक्ते हैं सभी लेंदनों की विद्धिवत अभी लें करने में साहिता मिलती हैं इसे पहले इसे कई प्रिक्षिन पूस्थाज की जाए जो यह जानने के लिए पेक्सिय थोंकी क्या वास्तमें ठ्रणाली कार्यान वन है गदम ऐसे राय से स्टापित करने के लिए आउस्थन के जुखातों के अंति मेरों को तैयर करने के लिए कादार उमें अभी लेको पर विश्वास कर सके तंत्रे अमविदियां ये परियाप्त अमव्यापक हैं या नहीं जानने के लिए उचकी समिक्सा करना और उनकी कमजोरियों और परियाप्ता को डूनना उसकी वजह से कपड़ा सुध्यों को अंजने में चलती जा रही हो यहनि जो चेत्र होता है आपकी गल्ते को गेरा का पता पहले से अपन को चल जाता है हंकि शुद्धता का पता चल जाता है लेका पुस्तकी की जात हो जाती हैं जब ओडिट करते हैं तो प्रमानक जो वाउचर होते हैं उनको चेक करते हैं वाउचरों में बीजग हो गया प्रपत्र होगी अन्य पुस्तके होगी उनकी साहिता से अपन ये ओडिट का गारे करते हैं तुन पत्रे चीटाई जिसको अप की जाज़ भी की जाती है पूजी गत आग यानि capital और revenue की जाज भी अपन की जाती है जो की डिस्यूट एंड payment जो लेके रखे जाते हैं उसकी जाज़ भी अपन करते हैं अन्य लेकों से तुलना जब अपन जाज करेंगे तो अन्य लेकों यानि गेलेंसेट और पेंडल एनने लेखों से तुनना करकी ये पता लगा जा जा सकता है कि अंतिम खातों में कहां मिस्टेक हैं और उनको सुधारा जाता है, परिणामों की जाजिzek, लाभमानी काते दोरा प्रदसित पर्धारा प्रदसित करना ताकि ये देका जा सके, की परिणाम सत्ते हैं और उचित है वेदानिक आउसकताओं की पूरती यदि किसी विधान के अंतरगर समामेलित संस्ता का अंकेक्षन किया जा रहे हैं तो इस उचित करना चाहिए कि वेदानिक आउसकता पूरी कर ली है यानि कि नॉर्मल ओडिट हो तो कोई दिक्कत नहीं लेकिन अगर वेदानिक को यानि वेदान के अनुसार वेदानिक ओडिट होती हैं जो आपको करवाना अनिवारी होती हैं जो की गवर्मेंट सेंटर गवर्मेंट करवाती हैं तो इसके लिए पूरी स्विधा कर ली हैं बात करेंगे उद्देश से ओडिट के क्या अबजेक वह उनको जिस संस्ता की ओडिट की जाती उस संस्ता की अंतीम काते सही है और नियुमानुसार बनाए गए यह में उद्देशी होता है वेव सही अंकेक्षन का उद्देशी संस्तरलाब आने सही है बताता है यह तो नहीं मानग लेकांकन एसे याने स्टेंडर्ड एकाउंटिंग दोसो और एसे दोसो चालिस के नुसार क्या है अंकेक्षन का मुक्की उद्देश से जो की रिपोर्टिंग अंकेक्षन का वित्ति वेवारों पर विचार परकट करने में समर्द करना भूलेयों का रोक्थाम पकड़ कर सुद्धी बात्में खुत्रदाय प्रबंद करना है उक्ते वीचारों मतों से ये गयात होता हैं कि अंकेक्षन में कई उद्देश से ही इसलिए अंकेषन को अपना कारे शेत्तर निद्दायत करने के लिए नियुकता से उद्देश में लिक्रत में लेना चाहिए ता कि बैसे में उसके दाइतों समंदी कोई विवाद उद्पन ना हो लेकिन जो मैंनुद्देसैं इन में कोई केस हुआ था तो उसमें थे picture object उद्देश से से किंड पॉइंट अज़्व एसने जो मुखु अब करें असध्यों का पता लगाना तो ही कुद्धित जो मुख्के उब देशे आगे देखिए जैसे कुद्र में परकर कि असुद्धियां होती है जैसे से दानतिक भूल के सुद्धित टेक्निकल असुद्धि सतिफफु कि मुक्गे उद्दे से में पश्टे एंतिमकातों की सत्यता सित्यता की जाच करना यानि जो मैंन उद्दे से हैं वो तो क्या है उद्दे से उसमें यहां से अपने इस्टाटे करते हैं तो अंकेक्षन का मत्वपन उद्दे सही हैं कि लेकों और समधित ब्योरों और परपत्रों की इस परकार जाज की जाती हैं जिसके प्रणाम से रूप अंकेक्षन ये रिपोर्ट दे सकी कि लावा निकाता सही है, पेंडल अकाउंट सही है, बैलेंस इट सही है, आर्थिक इस से इस्पाइशर इस्पाइशर एंपेकलार ने का है कि असुद्यों और दोका दोड़ी का पता लगाना ही मात्रंकेशन का उद्देश से नहीं है बलके अंकेशन का उद्देश से वार्शिक विवनों को विश्वेस नहीं ता कि मात्रा का निदात करना भी ये तो हो गया आप कापटियों गवन का पता लगाना जिस परकाल लेका पुस्तकु में असुद्यों की अनेक परकार के होते हैं उसी परकार कापटियों गवन का भी अनेक परकार से किया जाता है कि जैसे रोकड़ का गवन हो गया माल का हो गया संपत्तियों का हो गया सुविधा का हो गया सरम का मेनेजर हो कमपनी में लेकिन आप घर का काम करवा रहे है। ते हो गवं आपका सुवीधा का गवन सरमत ही है। । सकता है। दिन का पेमेंट्ट है। तो जो दिन का अगर ऑफ कर रहे है। तो वह हिसाब का गवर्ण हो गया तो यह काम भी क्या है इस चो ओडिट का उद्दे शे होता है इनको भी पता लगाना होता है कपट असुदियों को रोकना होता है अंकरेक्सण का उद्दे से कपटों असुदियों को ढून निlıkानना और उन्हें रोकने का परियास भी करना होता है हालाकि केंसे प्रतेक रूप से तो रोकी नहीं जा सकती लेकिने कमव से किया जा सकता है बादे कमने अधिनियम 2013 में इस पश्ट लिखा है कि किसी भी अंकेक सक्ट से एसी आसा नहीं की जा सकती कि सपी कपटों, गरबढ़ियों, असुद्धियों, गवन, अनियमत्ताई, प्रकास में आ गई हैं तो उन्हें खोजे और अनू तासंगिक हो कितना किन्तु इतना वश्ट से हैं कि यदि कपट को बढ़ावा देने वाली परिस्तिते या अंकेक सन के सामने आते हैं यानि कि उसका उद्धियों कपटों को रोकना होता हैं लेकिन साब साउ 13 में कहा गया है कि वो जरूरी नहीं कि सभी असुद्धियों को और गवन को पकड़ ले उसकी 33 सी जिम्मेदारी हैं कि परिस्तितियां सामने लग दे कम कर सकता हैं और उनको साउधानी से कारे करने के चेतावनी करमचार्यों को दे दे प्रबंदों को प्रामर्स देना यानि कि ओडिट का अंकेक संग जो होता हैं ओडिटर इसको सीए करता हैं तो इतना है कि वो प्रबंदा को जो मेनेजर होते हैं कंपनी और डेपार्टमेंटों को उनके एक प्रामर्स एडवाइस भी दे सकता हैं यानि इसमरनी प्रामर्स करना तो वेधानि करतव ही और नहीं आंतरिक मामनों में किस ला के लिए प्रभांध है केiyim कि का लिंगा लेना चाहिए इसले यह कुछ की ताज की जाज किसे वे संस्था कमजोर द्बुश्षी जानकारी प्रहोन दे यांट ने किसी केस बुक थे किया उसमें मेनेजर ये केसर हर बार आप कुछ मिश्टे कर रहे हैं यानि भूल के कान कर रहे हैं तो सी ये उसको चाहे तो उसको सला दे सकता है कि ये मिश्टे किस परकार से सोल होगी तो उसी परकार से काम करें करत पहरे पर नेतिक प्रवाव अंकिक से अपनी जाज पर किर हो जागरत हो जाए और कमशार को नेधिक समयों में यहां उमादार कारए करने के यानि कि जो नेधिक प्रवा हूँ यानि उनको नूर्मल रूप से समझाएं उनको यह बताएं कि आपने ये गलती कर दे तो आप कंपनी में नुक्सान हो जाएगा आपकी नुक्री चले जाएगी ऐसे नूर्मल रूप से रहे तो जो काम करेंगे वो सही रहेंगे और जो फाइनल डिसीजन आएगा वो अच्छा रहेगा अंकेक्षन के उद्देशे पर प्रखाष डालते हैं कि वित्ती विरुनों का उद्देशे अंकेक्षन को इस योगी बनाता हैं कि इनकी रहे पर कट कर सके और लाश्ट में बात करेंगे कमपनी की वित्ती स्थिति का भी पता लगा ना अंकेक्षन का उद्देशे होता है जो का एक राइविक्त करने में एक एक संबर्थ बना था एंग केक्षक संस्ता की वित्ती इस्ततियों को सही उच्चित देश्टिकून पस्तुत करें पर्तिवेदन समंधी कारों के लिए विश्चित विविविन लाइन देनों ते बारे में जैनि अंकेक्षन का मतलब होता ह जाज कारे है और अंकिक्षन होता है जो उस कारे को करता है जिसको बोलता है अपना सीअ चांटेट टे या स्रैटिफाईड और व Då दो हुद देश जिसका मेन उद्देश से तो हैं अंतिम खाता है चेक करना यानि कि पी एंडल और बेलेंस सीट चेक करना लेकिन अन्य उद्धे से भी है जो आपने देखे मुक्य देशे तो अंतिम कातो की सत्यता और सुद्धता के जाज करना जबकि सहिक उद्धे से में के असुद्धियों का पता लगाना गवन का पता लगाना मैं और पर्वे जाना खेस्द्धियों को रोकना प्रभनू को सिला देना न aug vidé क्रम्जा प्रभाव टालना है मोई तो इस वीडिओ में अपने देखा क्या ओब्जेक्ट हैं क्या उद्धे से हैं और क्या कार रहे हैं और क्या सेक्टर हैं अगले वीडियो में देखेंगे उनके एक्षम कितने प्रकार के होते हैं तेंक यू